Hello future doctors, this is Praveen Yadav from Uttar Pradesh University of Medical Science, Saifai Etawah. एक हम वीडियो लेकर आ रहे हैं बायोलॉजी की। ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है जो आपके सामने ये चल रही है। वीडियो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो अभी बीएससी नर्सिंग का एग्ज़ाम होने वाला है अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी का, या जो अदर बीएससी नर्सिंग के एग्जाम होने वाले हैं, kgmu का होगा, sgpgi का होगा, या पैरामेडिकल के एग्जाम होने वाले हैं, उसके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। एनसीईआरटी एक्सक्लूसिव पॉइंट ये है, एनसीईआरटी बायोलॉजी एनसीईआरटी एक्सक्लूसिव पॉइंट, लगभग 500 पॉइंट यहाँ पे होंगे। सारे पॉइंट को हम एक बाई एक कवर करेंगे, one by one we covers all points. NCERT exclusive content ये है। पहले हम साइंटिस्ट का नेम देखेंगे और इसके बाद जो देखेंगे वो देखेंगे जो है एक्सपेरिमेंट देखेंगे, यूनिट जो एनसीईआरटी में कुछ यूनिट दी हुई उसको देखेंगे, क्वांटिटेटिव वैल्यूज़ देखेंगे, इसके बाद शेप ऑफ देखेंगे जो एनसीईआरटी में शेप वगैरह दिए हैं उसको देखेंगे। फिर हम देखेंगे scientist and relation field, scientist जो है उनका जो फील्ड है साइज़ देखेंगे कौन कौन सी साइज़ है जो है, जैसे पॉलन ग्रेन की साइज़ क्या, आरबीसी की साइज़ क्या है, डब्ल्यूबीसी की साइज़ क्या है, नोबेल प्राइज़ देखेंगे किसको किसको मिला हुआ है। ये सारे पॉइंट हम पूरा कवर करेंगे एनसीईआरटी के। आपको एक जगह पूरे पॉइंट एनसीईआरटी का मिल जा रहा है, कहीं आपको भागने दौड़ने की ज़रूरत नहीं है। एनसीईआरटी की सारी पॉइंट ट्वेल्थ बायोलॉजी और इलेवेंथ बायोलॉजी का एक ही जगह मिल जा रहा है एक वीडियो में। हालांकि इसकी तीन वीडियो बनेंगी हो सकता है, क्योंकि लगभग 500 पॉइंट हैं, पूरे पॉइंट को हम तीन दिन में डिस्कस करेंगे। आपका एग्ज़ाम पाँच तारीख को है, उसके पहले जो है चार तारीख तीन तारीख तक ये पूरा ख़त्म हो जाएगा और आप अच्छे से एग्ज़ाम देने जाइए पूरा फुल मेंटली प्रिपेयर होके। बाकी अपना जो रिवीजन आप कर रहे हैं रिवीजन करते जाइए, जो है रिवीजन ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करिए। अगर आप हमारे वीडियो पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके आप बेल आइकन भी दबा दीजिए। बेल आइकन आपको दबाने से, प्रेस करने से नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंच जाएगी। जो है एनसीईआरटी की एक्सक्लूसिव पॉइंट हम स्टार्ट करते हैं। साइंटिस्ट इंट्रोडक्शन इन एनसीईआरटी, जो साइंटिस्ट का इंट्रोडक्शन है पहले हम उसको देखते हैं। अर्नस्ट मायर जो थे वो 1904 से दो, 2004 तक ये इनका लाइफ स्पैन था। ये ट्वेंटी सेंचुरी के डार्विन कहे जाते थे, Darwin of twenty century. Award triple crown of biology, इनको जो है ट्रिपल क्राउन ऑफ बायोलॉजी से अवार्ड थे। फिर ये सेकंड साइंटिस्ट आते हैं, कैथरिस आते हैं। इनके बारे में जो है ये प्लांट एनाटॉमी पे स्टडी किए थे, ये प्लांट एनाटॉमी पे स्टडी किए थे। बुक इन्होंने दी थी anatomy of seed, anatomy of seed की इन्होंने बुक दी थी। जी एन रामचंद्रन थे जो है, इनको जो मिला था जो है वो हम देख लेते हैं क्या क्या इनके बारे में था। Triple helical structure of collagen 1922 से 2001। डेट ऑफ बर्थ याद करने की कोई ज़रूरत नहीं, डेट ऑफ बर्थ सिर्फ एक व्यक्ति का आप याद करिएगा, एक साइंटिस्ट का, वो है अर्नस्ट मायर जो 100 साल जीवित रहे। Triple helical structure of collagen दिए थे। Conformation of protein Ramachandran plot, Linus Fleck alpha and beta sheet structure of protein, alpha and beta structure of protein की शीथ ये दिए थे जो है, और कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है। मेलविन कैल्विन ये थे, ये सी, सी फोर्टीन, सी फोर्टीन जो है के ऊपर ये काम किए थे। Mapping of pathway of carbon assimilation in photosynthesis by using C fourteen, carbon चौदह लिए थे। नोबेल प्राइज़ इनको 1961 में मिला था। अल्फांसो कॉर्टी जो थे उन 1822 से 1888 में describe a structure loca-, located on the basilar membrane of cochlea the organ of Corti, important नहीं है। जो ये साइंटिस्ट हैं महेश्वरी जी, ये रिसर्च इन एम्ब्रियोलॉजी, ये एम्ब्रियोलॉजी पे रिसर्च किए, ये फादर ऑफ एम्ब्रियोलॉजी भी थे, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। रामचंद्रन जो थे, ये महेश्वरी जो थे फादर ऑफ एम्ब्रियोलॉजी हैं। This work on the test tube fertilization and intra ovarian fallopian pollination, intra ovarian pollination won world wide acclaim. और पॉइंट नंबर 15 जो है इनके बारे में है, first text book of biology N C R T in 1964। इन्होंने first text book of N C R T the biology की 1964 में, वो थे महेश्वरी जी। जेम्स वाटसन क्या, क्या थे? जेम्स वाटसन जो है और फ्रांसिस क्रिक, ये नोबेल प्राइज़ इनको उन्नीस सौ बासठ में मिला और इनके बारे में हम देख लेते हैं। और जो है इनको नोबेल प्राइज़ उन्नीस सौ बासठ मिला था। जेम्स वाटसन को नोबेल प्राइज़ जो है और क्रिक को नोबेल प्राइज़ उन्नीस सौ बासठ में मिला था। फिर नेक्स्ट साइंटिस्ट आ जाते हैं। इन साइंटिस्ट के बारे में कोई इंपॉर्टेंट बातें नहीं है जो है, कोई इंपॉर्टेंट यहाँ से क्वेश्चन नहीं आने वाला। हालांकि आप एक इम्पॉर्टेंट आ सकता है, ये green revolution with Norman Borlaug culminates in green revolution through introduction of Mexican variety of wheat in India, ठीक है। हर्बर्ट बॉयर आए, हर्बर्ट बॉयर ये इंपॉर्टेंट है। हर्बर्ट बॉयर जो थे point number 20, point number 21, point number 22 is very important. Herbert Boyer studied on restriction enzyme of E coli, E coli के ऊपर स्टडी किए थे। Cohen developed method of removing plasmid and then, uh, reserting, मतलब इसको इंसर्ट किए थे them in other cell, other cell में इसको इंसर्ट किए थे। Boyer Cohen and first all form recombinant DNA, recombinant DNA जो दिए थे बॉयर एंड कोहेन दिए थे। हालांकि साइंटिस्ट के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे डिटेल में, अलग-अलग साइंटिस्ट का क्या-क्या योगदान रहा। रामदेव मिश्रा जो थे father of embryology in India, Ramdev Mishra father of ecology in India, ये क्वेश्चन आ सकता है कि father of ecology in India कौन था, रामदेव मिश्रा।
एक बार हम फिर से देख लेते हैं जो पॉइंट जहाँ से क्वेश्चन आएगा। अर्नस्ट मायर के क्वेश्चन आ सकता है, ये 1904 से 2004 तक जीवित रहे, ट्वेंटी सेंचुरी की ये डार्विन कहे जाते थे। अवार्ड इनको मिला ट्रिपल क्राउन ऑफ बायोलॉजी पर। और क्वेश्चन यहाँ से नहीं आएगा, क्वेश्चन रामचंद्रन प्लाट पे आ सकता है, रामचंद्रन प्लाट किसने दिया था। और सी फोर्टीन पे क्वेश्चन आ सकता है, पॉइंट नंबर टेन इंपॉर्टेंट है, और पॉइंट नंबर फिफ्टीन इंपॉर्टेंट है, और पॉइंट नंबर थर्टीन इंपॉर्टेंट है, पॉइंट नंबर सिक्सटीन इंपॉर्टेंट है, पॉइंट नंबर ट्वेंटी इंपॉर्टेंट है, point number twenty one, point number twenty two important है, father of ecology of India point number twenty three important है। अब देख लेते हैं पॉइंट नंबर ट्वेंटी फोर जो है ये है एक्सपेरिमेंट मटेरियल है, इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट किया गया था। ऐसे डायरेक्ट पूछ लेता है एग्जाम में, चार ऑप्शन देकर आप कंफ्यूज हो जाते हैं। आप स्टडी करिए ऐसे ही वे में, आपको पूरा दे दिया जा रहा है एक ही जगह पे कंटेंट पूरा डिकोड करके। पॉइंट नंबर ट्वेंटी फोर एलेंगम एक्सपेरिमेंट, जो एंगलमैन का एक्सपेरिमेंट था, एंगलमैन का एक्सपेरिमेंट आप फोटोसिंथेसिस में पढ़े होंगे। एंगलमैन का जो एक्सपेरिमेंट था वो क्लेडोफोरा, क्लेडोफोरा ग्रीन एल्गी है। प्रिस्टले का जो एक्सपेरिमेंट था वो मिंट प्लांट के ऊपर था। वान नील का एक्सपेरिमेंट था वो purple and green sulphur bacteria, purple and green sulphur bacteria का एक्सपेरिमेंट जो है वान नील का एक्सपेरिमेंट था। मेंडल वर्क किस पे किए थे? Garden pea, not sweet pea. बहुत ही ध्यान देंगे, क्वेश्चन लड़के गलत कर देते हैं यहाँ पे। जो मेंडल का एक्सपेरिमेंट था वो गार्डन पी के ऊपर था, not sweet pea, sweet pea के ऊपर नहीं था, गार्डन पी के ऊपर मेंडल ने एक्सपेरिमेंट किया था। ह्यूगो डी व्राइस थे, ये इवनिंग प्राइमरोज के ऊपर एक्सपेरिमेंट किए थे। ह्यूगो ह्यूगो डी व्राइस आप पढ़े होंगे जो है इवनिंग, इवनिंग प्राइमरोज के ऊपर एक्सपेरिमेंट किए थे। मॉर्गन वर्क किए थे ड्रोसोफिला के ऊपर। ग्रिफ्टी एक्सपेरिमेंट ऑन जो एक्सपेरिमेंट किए थे, ग्रिफ्थ एक्सपेरिमेंट किए थे स्ट्रेप्टोकोकस, स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनियाई के ऊपर किए थे, निमोनिया जो काज करता है। हर्षे एंड चेक्स एक्सपेरिमेंट किए थे जो है बैक्टीरियोफेज के ऊपर एक्सपेरिमेंट किए थे। मेल्सन एंड स्टाइल एक्सपेरिमेंट जो है ई कोलाई बैक्टीरिया के ऊपर किए थे। टेलर का एक्सपेरिमेंट वाइस, वीसस फेबा, जो वी वीसिया फेबा था, इसके ऊपर टेलर एक्सपेरिमेंट किए थे, बहुत इंपॉर्टेंट है। Point number thirty four Melvin Calcian work experimental algal photosynthesis, ये पॉइंट ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। पॉइंट नंबर यहाँ से कौन सा इंपॉर्टेंट है? Point number twenty four important, point number twenty five, twenty six, twenty seven, twenty eight, twenty nine, twenty seven बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन रिपीट जरूर करेगा। Question point thirty, point thirty one, point thirty two important नहीं है ज़्यादा। पॉइंट थर्टी थ्री जो टिक लगा हुआ वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, उसको देख लीजिएगा आप। पॉइंट नंबर थर्टी फाइव देख लेते हैं, यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन जो दिए थे, टैक्सान दिए थे, हम कुछ क्लासिफिकेशन उनकी यूनिट देख लेते हैं। यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन जो है टैक्सान, कैटेगरी या रैंक।
यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन जो पढ़ते हैं टैक्सान पढ़ते हैं, कैटेगरी और रैंक में पढ़ते हैं। यूनिट ऑफ न्यूरल सिस्टम जिसको न्यूरॉन्स कहते हैं। फंक्शनल यूनिट ऑफ किडनी आपको पता है nephron. Anatomical unit of muscle, muscle fibre, muscle cell. Functional unit of contraction sarcomere. Functional unit of inheritance genes. Unit of noise pollution decibel. Decibel को पॉल्यूशन को डेसिबल में नापा जाता है। Unit of ozone layer thickness, ozone layer की थिकनेस जो नापी जाती है वो डॉब्सन यूनिट में आती है, बहुत इंपॉर्टेंट है। पॉइंट नंबर 41, 42 में आप कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होंगे। जो नॉइस पॉल्यूशन है उसकी यूनिट है डेसिबल है, और जो ओजोन लेयर की थिकनेस नापी जाती है वो डॉब्सन यूनिट में जा-, नापी जाती है, कैपिटल डी है, कैपिटल you है। Point number 43, functional unit of nature ecosystem है। Structure and functional unit of all living organism cell कहा जाता है। Reproduction unit in the angiosperm, reproduction unit in angiosperm flower है, यहाँ पे एंथर और मेल और फीमेल पार्ट होता है जो है। Unit of water pollution potential is, water potential की यूनिट कितनी है, पास्कल। आप ये पढ़े होंगे जो है ट्रांसपोर्ट इन प्लांट में और any other pressure, pressure pascal, ठीक। Point number 47, structure and functional unit of liver hepatic lobule. Structure and functional unit of liver hepatic lobules. Structural and functional unit between development embryo foetus and maternal body placenta. Structural and functional unit between development embryo, जो डेवलपमेंट एम्ब्रियो होता है और इसके बाद जो मदर की बॉडी होती है उससे जोड़ता है प्लेसेंटा, जहाँ से न्यूट्रिशन वगैरह सारी चीज़ें प्रोवाइड होती हैं। ये सारी डिटेल आपको जो है हम सेकंड चैप्टर में कर दिए थे ट्वेल्थ के reproduction human. Point number 49 हम देखेंगे कुछ क्वांटिटेटिव वैल्यूज़ हैं उसके बारे में हम देख लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट ये वैल्यूज़ हैं। वेट ऑफ लीवर कितना होता है, वेट ऑफ लीवर होता है 1.2 से 1.5 किलोग्राम। ये सारे डाटा एनसीईआरटी के ही हैं, हम जो भी डाटा की बात करेंगे सारे डाटा एनसीईआरटी की बात करेंगे, क्योंकि हम बाहर के डाटा के ऊपर नहीं जाएंगे। क्वेश्चन अगर पूछता है तो एनसीईआरटी का ही डाटा देगा और एनसीईआरटी का ही डाटा माना जाएगा और कहीं का बा-, बाहरी डाटा नहीं माना जाएगा। तो इसलिए सारा फोकस हमारा एनसीईआरटी पे ही है 100%। वेट ऑफ लीवर 1.2 से 1.5 kilogram, weight of kidney 120 से 170 gram. Number of lobe in liver, liver में कितने लोब होते हैं, 2 लोब होता है। सलाइवरी ग्लैंड कितनी होती है आपको पता है, 3 होती है, पैरोटाइड होती है, सबलिंगुअल होती है, सब एक्सिलरी होती है। Number of portions in stomach, cardiac, fundic, body, pyloric, 4 हो गए हैं, 3 नहीं। पॉइंट नंबर 53 को हम करेक्शन कर रहे हैं। Number of portion in liver, uh, stomach, number of portions in stomach चार हैं, कार्डियक है, बॉडी है, फंडिक है, फिल्योरिक है, करेक्शन किया गया है, आप ध्यान देंगे। Point number 54, stomach store food for 4 से 5 घंटा पेट में भोजन स्टोर होता है। पेट में भोजन का डाइजेशन कोई नहीं होता, बस स्टोरेज होता है। पीएच ऑफ सलाइवा कितना होता है? 6.8 होता है। PH of gastric juice one, one point eight, gastric juice का पीएच होता है 1.8। पीएच ऑफ डुओडेनम जो होता है 7.8 होता है। पीएच ऑफ यूरिन होता है 6 होता है। ब्रीथिंग रेट होती है 12 से 16 टाइम्स पर मिनट। ब्रीथिंग रेट होती है 12 से 16 टाइम्स पर मिनट। पॉइंट नंबर 60 देख लेते हैं। टाइडल वॉल्यूम जो है 500 एम एल होता है। आप विशेष ध्यान देंगे जो यहाँ पे डाटा है उस डाटा को आप याद नहीं करेंगे, डाटा पूरा रट लेंगे। डाटा बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके एग्जाम के लिए और वैल्यू आप गलत कर देते हैं वहाँ पे। टाइडल वॉल्यूम 500 एम एल होता है। I R V, I R V होता है इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम होता है 2500 से 3000 एम एल होता है। ई आर वी जो होगा इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, कितना हमने सांस जो है छोड़ा जो है इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, ये होगा जो है 1000 से ग्यारह सौ एम एल होगा। रेजिडुअल वॉल्यूम are we कितना होगा, ग्यारह सौ से बारह सौ एम एल होगा। Percentage of water in plasma 90 से बानवे परसेंटेज होगा। Percentage of water in watermelon बानवे परसेंटेज होगा। Percentage of water in herbaceous plant 85 से 90 होगा। Percentage of water in cell 70 से 85 होगा, 70 से 90 होगा। Total thickness of diffusion membrane, total thickness of diffusion membrane 1 millimetre से कम होगी जो है। Total thickness of diffusion membrane less than 1 millimetre. Every 100 M L of oxygen blood can deliver how many O two to tissue, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, 5 एम एल होता है। Point number 17, every 100 M L of oxygenated blood delivered how many C O two to the alveoli, 4 M L C O two transfer करता है जो है। Point number 17, pollen grain are generally, हम ये देख लेते हैं जो डाटा है शेप और साइज़ के ऊपर है, शेप और साइज़ भी देख लेते हैं एनसीईआरटी में जो दिया गया है। Pollen grain are generally spherical, nucleolus spherical, centriole cylindrical, mitochondria, mitochondria का जो शेप होता है सुसाइड शेप का होता है, सिलेंड्रिकल शेप का भी होता है। आरबीसी का, आरबीसी का शेप बा-, बाई कॉनकेव होता है, राउंड भी कह सकते हैं जो है राउंड एंड बाई कॉनकेव होता है। मीजोफिल शेप का हो-, शेप होता है राउंड एंड ओवल होता है। ट्रैकियाइड्स का शेप इलांगेटेड होता है। कॉलमनर एपिथेलियम का शेप लॉन्ग एंड नैरो होता है। कॉलमनर एपिथेलियम का शेप लॉन्ग एंड नैरो होगा। आ, डब्ल्यू बी सी का शेप एमोबाइड होगा। नर्व सेल जो होगी लॉन्ग एंड ब्रांच्ड होगी। हेलनेज लूप होगा, हिपेरिन बैंड होगा। Hair pin, hair pin loop of Henle, hair pin आप देखेंगे जो मम्मी वगैरह लगाती हैं हेयर पिन, या जो लड़कियां लगाती हैं जो है हेयर पिन, आप देखे होंगे बाल वगैरह में या साड़ी में जो लगाया जाता है हेयर पिन लगाया जाता है उस आकार का होता है। तो हेयर पिन लाइक स्ट्रक्चर आप पढ़े ही होंगे जो है एक्सक्रीशन में, एक्सक्रीशन वाले चैप्टर में। स्टमक जो होता है वो जे शेप का होता है। स्प्लीन किडनी जो है बीन शेप की होती है। थाइमस जो होता है लोब्ड आर्गन है, थाइमस जो है लोब्ड आर्गन है। पटेला जो है कप शेप का होता है। पॉइंट नंबर 86 देख लेते हैं। Bowman's capsule double walled cup like structure होती है। हार्ट जो है क्लिंच्ड फर्स्ट साइज होता है। पॉइंट नंबर 88 देख लेते हैं जो है, पॉइंट नंबर 88 बोल रहा ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व होता है, सिग्माइड होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व। इस कर्व के ऊपर हम एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे 2-3 मिनट की। कर्व बहुत इंपॉर्टेंट है, कर्व से पूछ, पूछ लेता है कब राइट साइड शिफ्ट होगा, कब लेफ्ट साइड शिफ्ट होगा। लेफ्ट साइड शिफ्ट होने से पीएच घटेगा बढ़ेगा, टेम्परेचर पे क्या इफेक्ट डालेगा, एंजाइम पे क्या इफेक्ट डालेगा, और पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन क्या होगा, CO2 का पार्शियल प्रेशर क्या होगा। सारी डिटेल हम एक वीडियो में 2 मिनट के कर लेंगे पूरा सिग्मॉइड कर्व के ऊपर, ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व के ऊपर। डायाफ्राम का शेप जो है डोम शेप का होता है। स्मूथ मसल का जो होता है फ्यूजीफॉर्म शेप होता है। सीटा जो होता है यस शेप का होता है। इंटेस्टाइनल कोनिकल होता है। इंटेस्टाइनल कैसी जो होता है कोनिकल होता है। पॉइंट नंबर 92, पॉइंट नंबर 93 जो है root hair thread like structure होता है। रूट कैप जो होता है थिम्बल लाइक स्ट्रक्चर होता है। टंग ऑफ फ्रॉग जो होती है बाइलोब्ड होती है। न्यूक्लियस ऑफ वेजिटेटिव सेल होता है इरेगुलर होता है। जनरेटिव सेल जो होता है स्पिंडल शेप का होता है। ओमेंटाइडिया ऑफ कॉकरोच जो ओमेटिडा ऑफ कॉकरोच होता है हेक्सागोनल होता है। एंथर जो होता है फोर साइडेड होता है, टेट्रागोनल, एंथर टेट्रागोनल होता है। कॉटिलिडॉन मेस या ग्रास का जो है ये सील्ड शेप का होता है। Angiosperm of bryophyta fleshed shape का होता है। गिल्स ऑफ मोलस्का ये फीदर लाइक स्ट्रक्चर जो होता है। गिल्स ऑफ मोलासेस जो होते हैं, मोलासेस जो होते हैं वो फीदर लाइक स्ट्रक्चर जो होते हैं। पॉइंट नंबर 103 रेडुला जो होता है वो होता है फाइल लाइक स्ट्रक्चर जो होता है। किज्माटा जो होता है एक्स शेप, किज्माटा बहुत इंपॉर्टेंट है, किज्माटा एक्स शेप का स्ट्रक्चर होता है। टेस्टिस जो होता है ओवल शेप का होता है। यूट्रस इन्वर्टेड पियर होता है, यूट्रस का शेप इन्वर्टेड पियर होगा। फिम्ब्रिन ऑफ क्लाइटोरिस जो होगी फिंगर लाइक स्ट्रक्चर जो होता है, फिम्ब्रिन या क्लाइटोरिस जो होता है ये फिंगर हाथ का जो स्ट्रक्चर होता है वैसे लाइक स्ट्रक्चर जो होता है फिम्ब्री और क्लाइटोरिस का। पॉइंट नंबर 108 duodenum vasa recta and hyoid bone जो होती है यू शेप की होती है। हाइआइड बोन ये किसी से जुड़ी नहीं होती। पॉइंट नंबर 108 is very important. Hyoid bone जो होती है ये फ्री होती है, किसी से जुड़ी नहीं होती। देखेंगे यहाँ पे आपके गले के पास यहाँ पे आगे देखेंगे हाइआइड बोन है, ये किसी बोन से जुड़ी नहीं होती, ये ऐसी सिंगल बोन है।
Head of cockroach scapula and sinus venosus of frog triangular होता है। हेड ऑफ कॉकरोच या स्कैपुला की बात करें या साइनस की बात करें और या वीनस ऑफ फ्रॉग की बात करें, साइनस वेनसस ऑफ फ्रॉग, ये ट्रायंगुलर शेप के होते हैं। Verhulst pear logistic growth curve जो होता है सिग्मॉइड होता है। एक्सपोनेंशियल और ज्योमेट्रिकल ग्रोथ कर्व होता है जे शेप का होता है। Exponential and geometrical growth curve होता है जे शेप का होता है। In female cockroach seventh sternum is boat shape. Female में कॉकरोच में जो सेवन्थ स्टर्नम होती है बोट शेप की होती है, important point. Antenna anal style of cockroach thread like structure जो होता है, मेल गोनोफोफाइसिस और phallomere asymmetrically structure chitroecious, chitroecious microsporangium, microsporangium near circular in outline in transverse section. Transverse section से देखेंगे तो लगभग ये सर्कुलर आउटलाइन स्ट्रक्चर होगा। Point number one one six, point number one one six हम देख लेते हैं। Scientist and relation field, scientist हैं उनका फील्ड में क्या क्या रिलेशन है उसको हम देख लेते हैं। अर्नस्ट मायर जैसे थे 1904 से 2004, हम इनके बारे में आपको बता चुके हैं, बहुत इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट हैं अर्नस्ट मायर, 100 साल तक जीवित रहे थे। इवोल्यूशनरी बायोलॉजिस्ट में इनका जो है रिलेशन रहा जो है। मैथिस स्लाइडन थे, जर्मन बॉटनिस्ट थे, जूलियस वॉन सॉक थे, ये जर्मन बॉटनिस्ट थे। आप ऐसे याद रखें, जैसे जूलियस वॉन सैक हैं, मैथिस स्लाइडन है, स्लाइडन है तो जर्मन बॉटनिस्ट, बॉटनिस्ट थे, जूलियस वॉन सैक थे ये जनरल, ये भी जर्मन बॉटनिस्ट थे, ठीक। थियोडर स्वान थे, स्वान, स्वान मतलब हंस, हंस जो होता है वो मतलब ये जूलॉजी में पढ़ा जाता है, मतलब ये जूलॉजिस्ट थे, ब्रिटिश जूलॉजिस्ट थे। थियोडर स्वान जो है, स्वान हंस, ऐसे याद, याद रखेंगे, हंस जो है ये जूलॉजी में पढ़ा जाता है तो ऐसे याद रखेंगे ये जूलॉजिस्ट थे। कॉर्नेलियस वॉन नील, ये जो नील थे ये माइक्रोबायोलॉजिस्ट थे। अल्फोंसा कॉर्टाई जो थे ये इटालियन एनाटॉमिस्ट थे। डॉक्टर डब्ल्यू डुडग्योन थे ये अमेरिकन मिशनरी, ये टीचर थे जो है। P Maheshwari Indian botanist. Reginald C Punnett ये ब्रिटिश जेनेटिक्स, पुन्नेट स्क्वायर आप पढ़े ही होंगे जेनेटिक्स में। जॉर्ज गैमोव ये साइकिस्ट थे। एल्फ्रेड वैली नेचुरल, ये नेचुरलिस्ट थे, मतलब नेचर के बारे में ये खोज वगैरह करते थे। Point number 127, Lamarck French naturalist थे। एडवर्ड विल्सन सोशियोबायोलॉजिस्ट थे। पाउल इलरिच स्टैनफोर्ड इकोलॉजिस्ट थे, पॉल एर्लिच स्टैनफोर्ड इकोलॉजिस्ट थे। रामदेव मिश्रा इंडियन इकोलॉजिस्ट थे। फ्रांसिस जैकोब जेनेटिक थे, जेनेटिस्ट थे। जैक्यू मोनैंड बायोकेमिस्ट थे। अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट बहुत important, Alexander von Humboldt German naturalist and geographer थे। Rene Descartes French philosopher, mathematician and biologist ये थे। साइज देख लेंगे, जो साइज है वो देख लेंगे, जो एनसीईआरटी में साइज है। सारे डाटा जो हम बात कर रहे हैं एनसीईआरटी के ही बारे में बात कर रहे हैं, आप भी कहीं से बाहर से पढ़ेंगे नहीं, एनसीईआरटी को आप फॉलो करिए, जो डाटा है एनसीईआरटी के डाटा को आप फॉलो करिए। हालांकि आप सारे पॉइंट को एनसीईआरटी को फॉलो करिए, जो एक बुक ऑथेंटिक बुक है हमारे पास वो एनसीईआरटी है, बाकी अदर कोई बुक साइट पढ़ रहे हैं तो आप पढ़ते रहें, लेकिन एनसीईआरटी पे फोकस आपका रहना चाहिए, डाटा एनसीईआरटी का ही होना चाहिए। क्वेश्चन जो बनेगा वो एनसीईआरटी से ही बनता है, आपको पता है। नीट जैसे एग्जाम में भी एनसीईआरटी से ही क्वेश्चंस बनते हैं। साइज़ देख लेते हैं जो यूज हुए हैं। डायमीटर ऑफ पॉलन ग्रेन जैसे 25 से 50 माइक्रोमीटर का होता है। डायमीटर डाटा में माइक्रोमीटर, मिलीमीटर, डेसीमीटर जो भी होगा उसके साथ आप याद रखेंगे, ऐसा नहीं 25 से 50 याद कर लिए बाकी चीज़ें आगे आगे पार्ट पार्ट पीछे पीछे सपाट, ऐसा नहीं होना चाहिए। चीज़ें याद करिए, उसका रिवीजन भी करिए। डायमीटर ऑफ आरबीसी जो होगा सेवन माइक्रोमीटर का होगा, लेकिन इसका करेक्ट जो मेडिकल फील्ड में हम लोग को पढ़ाया गया है वो सेवन पॉइंट टू होता है, लेकिन आप एनसीईआरटी का याद रखें, एनसीईआरटी में सेवन दिया है तो आप सेवन याद रखेंगे। स्मॉलेस्ट सेल जो होती है वो माइक्रो प्लाज्मा होती है, zero point three micron in length होता है। लार्जेस्ट सेल जो होती है एग ऑफ एन ऑस्ट्रिच होता है। टिपिकल यूकैरियोटिक सेल जो होती है दस से बीस माइक्रॉन की होती है। टिपिकल यूकैरियोटिक प्लांट सेल होती है पचास माइक्रोमीटर की होती है। टिपिकल प्लांट सेल होती है ओनियन सेल होती है। टिपिकल यूकैरियोटिक सेल जो होती है ये human cell in culture, human cell in culture, ये typical eukaryotic cell cycle. Size of bacteria point number one four three, size of bacteria three point five micron. Typical bacteria की साइज एक से दो माइक्रोमीटर। वायरस की साइज जीरो पॉइंट जीरो टू से zero point two micrometer. Diameter of gall bladder cristae zero point five से एक micron. Diameter of mitochondria zero point two से वन माइक्रोमीटर या एवरेज बात करें तो zero point five micrometer. Length of mitochondria one से four point one micron. Length of chloroplast five से ten millimetre. Width of chloroplast two point four millimetre. Length of E coli, E coli DNA one point three six millimetre. Length of human DNA two point two metre. Length of human DNA two point two metre. Length of E coli DNA one point three six millimetre.
Point number 153, Nobel prize जो साइंटिस्ट को मिला था उसके बारे में हम देख लेते हैं किसको कब नोबेल प्राइज़ मिला था। साइंटिस्टों का योगदान रहा है हमारे मेडिकल फील्ड, बायोलॉजी या हम बात करें साइंस में पूरे साइंटिस्टों का योगदान रहा है। पॉइंट नंबर 153 का रहा है कि 1945 में फ्लेमिंग, चेस और फ्लोरे को 1945 में नोबेल प्राइज़ मिला था। 1961 में केल्विन को मिला था। 1962 में वाटसन, क्रिक और विल्किंस को मिला था। 1968 में 1968 में होले निरनबर्ग, गैरगोविंद, हरगोविंद खुराना, होले निर्बर्ग और हरगोविंद खुराना को 1968 में नोबेल प्राइज़ मिला था। दो हज़ार चार पाँच में जो है, 2005 में point number 157 Calvin Grubbs Salk in chemistry, ये जो श्रॉक थे ये जो है केमिस्ट्री में थे, तो इनको नोबेल प्राइज़ इन सा-, तीन साइंटिस्टों को मिला था। अदर प्राइस जो मिला था उसको हम देख लेते हैं। Point number 158, point number 159, 160, 161। Padma Vibhushan award, Padma Bhushan award जो मिला था, पद्म भूषण अवार्ड ये एम एस स्वामीनाथन को मिला था। Sanjay Gandhi award in environment and ecology Ramdev Mishra, Sanjay Gandhi award in environment and ecology Ramdev Mishra. Triple crown B I C Ernst Mayr आपको बता ही दिए हैं, 1900 समथिंग लेके 2004 तक इनका 100 साल तक जीवन काल रहा है। लैस्कर अवार्ड जो मिला था वाटसन क्रिक को मिला था। एक बार हम फिर से 4-5 मिनट में पूरे पॉइंट इंपॉर्टेंट को एक बार रिवीजन कर लेते हैं, फास्ट रिवीजन करते हैं। हालांकि 450 से 500 पॉइंट हैं, हम एक एक करके लगभग 160, 160 लगभग 2-3 दिन में पूरा पॉइंट हम डिस्कस कर लेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सीरीज हो जाती है, एन सी ई आर टी exclusive जो चल रही है। अर्नस्ट मायर जो थे 1904 से 2004 तक ट्वेंटी सेंचुरी थे, ठीक है, इसके बारे में देख लेंगे। इसके बाद Ramachandran plot, alpha helix, beta sheet of the protein देख लेंगे। और यहाँ पे देख लेंगे जो नोबेल प्राइज़ 1961 में मिली थी, सी फोर्टीन फोटोसिंथेसिस यूज़ किए थे, जो है सी फोर्टीन कार्बन यूज़ किए थे। नोबेल प्राइज़ उन्नीस सौ बासठ मिली थी, जेम्स वाटसन एंड क्रिक को मिला था। और पॉइंट नंबर, अ, यहाँ से, अ, देख लेंगे, point number 18, development of concept of crop shielding and genetically improving of yield quality जो इम्प्रूव किए थे विथ नॉर्मन बोरलॉग, ये जो ग्रीन रिवोल्यूशन लाए थे स्वामीनाथन। हर्बर्ट बॉयर, इनके बारे में देख लेंगे, ई कोलाई के ऊपर एक कुछ इनका एक्सपेरिमेंट था। Boyer and Cohen first of all form recombinant DNA, ये जो है फर्स्ट फॉर्म किए थे। Ramdev Mishra father of ecology of India कहे जाते हैं।
जो ये पॉइंट नंबर 24 है, जैसे हम देख लेते हैं इंगलमैन एक्सपेरिमेंट किए थे क्लैडोफोरा के ऊपर, प्रिस्टले एक्सपेरिमेंट किए थे मिंट प्लांट के ऊपर जो है, वान नील एक्सपेरिमेंट किए थे purple and green sulphur bacteria, Mendel works किए थे गार्डन पी के ऊपर, Hugo de Vries evening primrose, Morgan works on Drosophila, Griffith experiment on Streptococcus, Hershey and Chase experiment on bacteriophage, Moseley and Stahl experiment on E coli bacteria, Taylor Taylor ने वर्क किया था वाइसा फेवा के ऊपर, बहुत इंपॉर्टेंट है, 2018 नीट में आया हुआ। Millikan and Calvin experiment on algal photosynthesis. Unit of classification taxon, unit of neural system neurons, nephrons, kidney, anatomical unit of muscle, muscle cell या मसल फाइबर जो है, functional unit of concentration sarcomere, functional unit of inheritance genes, unit of noise pollution Dobson decibel में नापा जाता है, unit of ozone layer thickness जो है वो डॉब्सन यूनिट में नापी जाती है, functional unit of nature ecosystem, structure and functional unit of all living organism cell, reproduction unit of angiosperm flower कहा जाता है, unit of water pollination potential unit जो होती है पास्कल में नापी जाती है, पास्कल में नापी जाती है। सारा डाटा आप एनसीईआरटी का या डाटा को विशेष ध्यान देंगे। जो structure and function unit of liver hepatic lobe है, structure and function unit of between embryo foetus and maternal body, मतलब मदर और प्लेसेंटा, मदर और फोएटस के बीच में प्लेसेंटा ही ऐड करता है, प्लेसेंटा जोड़ता है। यहाँ के थ्रू जो है आपको न्यूट्रिशन वगैरह प्रोवाइड है। वेट ऑफ लीवर जो है 1.2 से 1.5, वेट ऑफ किडनी 120 से 170, लोब ऑफ लीवर 2 होते हैं, सेलिवरी ग्लैंड 3 होती है, स्टमक में जो है 4 पाया जाता है, इसको आप करेक्शन कर लीजिएगा, करेक्शन हम करवा दिए हैं। Stomach store of food for 4 से 5 घंटे, पीएच ऑफ सलाइवा 6.8, गैस्ट्रिक जूस का पीएच 1.8, ड्यूडेनम का पीएच जो है 7.8, यूरिन का पीएच 6 होता है, ब्रीथिंग रेट होती है 12 से 16 टाइम्स पर मिनट। यूनिट आप विशेष ध्यान देंगे, ब्रीथिंग रेट होती है 12 से 16, ब्रीथिंग रेट 12 से 16 टाइम्स पर मिनट होती है। टाइडल वॉल्यूम 500 होता है, आईआरबी होता है 2500 से 3000 होता है, ईआरबी होता है 1000 से 1100 होता है, आरबी होता है 1100 से 1200 होता है। वाटर में प्लाज्मा पाया जाता है 90 से, वाटर इन प्लाज्मा जो होता है वो 90 से 92 होता है, वाटर लेमन में होता है होता है 92 होता है परसेंट होता है। हर्बेसियस प्लांट में वाटर 85 से 90 होता है, वाटर ह्यूमन सेल में होता है 70 से 90% होता है। थिकनेस जो होती है डिफ्यूजन मेम्ब्रेन की thickness, total thickness of diffusion membrane होती है लेस देन 1 मिलीमीटर की होती है। 100 M L of oxygen blood can deliver oxygen, 100 M L of oxygenated blood can deliver how many O two in tissue, 5 M L जो है। Every 100 M L of deoxygenated blood delivered how many O two in alveoli, 4 M L. Pollen grain जो होता है स्पेरिकल होता है, न्यूक्लियस जो होता है स्पेरिकल होता है, सेंट्रियोल सिलेंड्रिकल होता है, माइटोकॉन्ड्रिया सोसाइल शेप का होता है, आरबीसी होता है बाई कॉन्केव होता है, मेसोफिल सेल होती है ओवल शेप की होती है, ट्रैकियाइड होता है इलांगेटेड होता है, कॉर्नर एपिथेलियम होती है लॉन्ग एंड नैरो होती है। डब्ल्यूबीसी होता है, डब्ल्यूबीसी का शेप जो होता है यहाँ पे आप देख लेंगे, डब्ल्यूबीसी का शेप जो होता है एमोबाइड होता है, नर्व सेल का शेप लॉन्ग एंड ब्रांच होता है। नर्व सेल आप ध्यान रखेंगे इनका रीजनरेशन पावर जीरो का होता है, मतलब नर्व सेल कभी भी रीजनरेट नहीं करती है।
रीजनरेशन पावर सबसे ज़्यादा आपको पता है प्लेनेरियम, प्लेनेरियम पाया जाता है। अगर हम बात करें ह्यूमन बॉडी में तो रीजनरेशन पावर सबसे ज़्यादा पाया जाता है, वो लीवर में पाया जाता है। हेलनेज लूप जो होता है हेपेरिन शेप का होता है, स्टमक जो होता है जे शेप का होता है, spleen and kidney bean shape का होता है, थाइमस जो होता है लोब, लोब्ड आर्गन है, पटेला जो है कप शेप का होता है। बाउमेंस कैप्सूल जो होता है वो double walled cup like structure होता है। हार्ट जो है ये इसका शेप होता है क्लिंज फिश, मतलब ये मुट्ठी का आकार का होता है। ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व सिग्माइड होता है, डायफ्राम डोम शेप का होता है, मसल डायफ्राम जो है डोम शेप का होता है, स्मूथ मसल जो है फ्यूजीफॉर्म की होती है। सीटा जो होता है, सीटा, सीटा कहाँ पाया जाता है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे। इंटेस्टाइनल सीक जो होता है, इंटेस्टाइनल केसिस जो होता है कोनिकल शेप का होता है। रूट ऑफ हेयर जो होता है थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है। रूट ऑफ कैप जो होता है थिम्बल लाइक स्ट्रक्चर होता है। टंग ऑफ फ्रॉग जो होता है बाइलोब्ड होता है। न्यूक्लियस ऑफ वेजिटेटिव सेल होती है इरेगुलर होती है। जनरेटिव सेल जो होती है स्पिंडल शेप की होती है। ओमेटिडा ऑफ कॉकरोच जो होता है, ओमेटिडा ऑफ कॉकरोच जो होता है हेक्सागोनल होता है। एंथर जो होता है फोर साइडेड मतलब टेट्रागोनल होता है। कॉन्डाइलन्स जो कॉटिलिडॉन मेज ग्रास में पाया जाता है वो सिल्डेड शेप का होता है। एंजियोस्पर्म ऑफ ब्रायोफाइटा फ्लैश शेप का होता है। गिल्स ऑफ मोलस्का जो होता है फीदर लाइक स्ट्रक्चर होता है। रेडुला जो होता है फाइल लाइक स्ट्रक्चर जो होता है किस्माटा एक्स शेप का होता है। Very important cell and cycle division में आप पढ़े होंगे। टेस्टिस जो होता है किस्माटा किसमें फॉर्मेशन करता है, इसको भी आप विशेष ध्यान देंगे। यूट्रस जो होता है इन्वर्टेड पियर शेप का होता है। फिम्ब्री और क्लाइटोरिस जो होता है फिंगर लाइक स्ट्रक्चर जो होता है। Duodenum vasa recta and hyoid bone होती है। हाइऑइड बोन आपको बता दिए हैं। यू शेप का होता है। Head of cockroach scapula and sinus venosus of frog triangular shape का होता है। और लॉजिस्टिक कर्व ग्रोथ जो होता है, लॉजिस्टिक ग्रोथ कर्व होता है सिग्मॉइड होता है। ज्योमेट्रिकल ग्रोथ कर्व होता है जे शेप का होता है। फीमेल कॉकरोच में सेवन सेप्टम पे जो है बोट शेप का स्ट्रक्चर पाया जाता है। Antenna and style of cockroach जो होता है थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है। मेल फैलोमियर एसिमेट्रिकल स्ट्रक्चर जो होता है किस्टोरियस होता है। माइक्रो स्पोरेंजियम आपको बता दिया ट्रांसवर्स सेक्शन में जो है ये सर्कुलर लाइक स्ट्रक्चर होता है। Ernst Mayr evolutionary biology, Matthias Schleiden जो है जर्मन बॉटनिस्ट थे, जर्मन बॉटनिस्ट थे। जूलियस वॉन थे जर्मन, ये भी बॉटनिस्ट थे। थियोडर स्वान, थियोडर स्वान मतलब जियोलॉजिस्ट थे। स्वान हंस आपको बता ही दिए हैं। कॉर्नेलियस वॉन लील थे, माइक्रोबायोलॉजिस्ट थे। अल्फ्रेड कॉर्टाई थे, इटालियन एनाटॉमिस्ट थे। डब्लू डॉक्टर डब्लू डडजन थे, अमेरिकन मिशनरी टीचर थे। महेश्वरी थे, इंडियन बॉटनिस्ट थे, इंडियन बॉटनिस्ट। पुन्नेट थे, ये जेनेटिक्स थे, आपको जेनेटिक्स में पढ़े होंगे। पुन्नेट स्क्वायर। जॉर्ज गैमो थे, ये फिजिक्स साइकिस्ट थे। अल्फ्रेड वेलेक थे, नेचुरलिस्ट थे। लैमार्क फ्रेंच नेचुरलिस्ट, इसको आप दे, देख लेंगे जो है साइज देख लेते हैं हम एक बार। डायमीटर ऑफ पॉलन ग्रेन पच्चीस से पचास, diameter of RBC seven micro seven micrometer, लेकिन आप करेक्ट सेवन पॉइंट टू है, लेकिन एनसीईआरटी का डाटा सेवन याद रखेंगे। स्मॉलेस्ट सेल माइकोप्लाज्मा होती है जीरो पॉइंट थ्री होती है। लार्जेस्ट सेल होगी एग ऑफ ऑस्ट्रिच हो गई। लार्जेस्ट सेल अगर बात करें तो एग ऑफ ऑस्ट्रिच हो गई। ह्यूमन में बात करें तो टिपिकल यूकैरियोटिक सेल हो गई दस से बीस माइक्रोन हो गई। टिपिकल You eukaryotic plant cell हो गई पचास माइक्रोमीटर, टिपिकल प्लांट सेल हो गई, ओनियन सेल हो गई, टिपिकल यूकैरियोटिक सेल हो गई, ह्यूमन सेल हो गई। साइज ऑफ बैक्टीरिया जो होता है तीन से पाँच, टिपिकल बैक्टीरिया होता है एक से दो माइक्रोमीटर का होता है। वायरस की साइज होती है जीरो पॉइंट जीरो टू से zero point two micrometer. Diameter of gall bladder जो होता है जीरो पॉइंट वन से वन होता है। डायमीटर ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया की लेंथ देख लेंगे, क्लोरोप्लास्ट देख लेंगे और विथ देख लेंगे क्लोरोप्लास्ट की, इकोलाई की साइज देख लेंगे वन पॉइंट थ्री मिलीमीटर होती है। लेंथ ऑफ ह्यूमन डीएनए जो होता है टू पॉइंट टू है, लेंथ ऑफ ह्यूमन डीएनए जो होता है टू पॉइंट टू होता है। डीएनए की बाकी इन्फॉर्मेशन आप डाटा यहाँ पे कम दिया गया उसको आप एनसीईआरटी से देख लेंगे। पॉइंट नंबर वन फाइव थ्री देख लेते हैं। उन्नीस सौ पैंतालीस में फ्लेमिंग चेस एंड फ्लोरे को मिला था जो है नोबेल प्राइज़। उन्नीस सौ इकसठ में जो था कैल्विन को मिला था, वाटसन क्रिक और विल्सन को मिला था उन्नीस सौ बासठ में। उन्नीस सौ अड़सठ मिला था होले निर्बर्ग और इसके बाद जो है हरविंद खुराना को मिला था। उन्नीस सौ पाँच में मिला था कैल्विन को मिला था। उन्नीस सौ जो मिला था एक सौ पॉइंट नंबर वन फाइव एट देख लेते हैं। पद्म भूषण अवार्ड मिला था पी महेश्वरी, एम एस स्वामीनाथन को मिला था। Sanjay Gandhi award environmental and ecology Ramdev Mishra को मिला था। ट्रिपल क्राउन आपको पता है अर्नस्ट अर्नस्ट मायर, इसके बारे में आप देख लेंगे, साइंटिस्ट इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद जो मिला था अवार्ड वाटसन और क्रिक को मिला था। इस हिसाब से रिवीजन भी आपका हो गया। बाकी जो है दो वीडियो इस पे बन जाए क्योंकि एनसीईआरटी का डाटा बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ। जय हिंद।